हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं हमारे बॉडी के एक you know life saving system के बारे में, that is the renin angiotensin aldosterone system, या सिंपली बोले तो इसे RAAS. अब क्या होता है कि देखिए, अगर किसी की you know किसी को एक्सीडेंट हो, किसी का एक्सीडेंट हो गया है, ठीक है, तो उसमें क्या होता है कि उस बंदे का जो ब्लड लॉस होगा तो उससे क्या होगा कि ब्लड वॉल्यूम कम हो जाएगा उसकी बॉडी में। तो उसकी बॉडी पहचान जाती है कि ओके ब्लड लॉस हो गया एंड काफ़ी ब्लड वॉल्यूम भी कम हो गया है। तो इससे क्या करता है, वो कुछ हार्मोन्स रिलीज़ करता है ताकि वो उसे कंपनसेट कर सके उस लॉस को, ठीक है। तो इसी जो आपका हार्मोन रिलीजिंग सिस्टम है इसका पूरा, ताकि वो अपने ब्लड को वापस रिगेन कर सके, ओके, तो इसके लिए इसी को पूरा RAAS बोलते हैं सिंपल टर्म्स में। अब इसमें देखें क्या क्या ऑर्गन्स इन्वॉल्व हैं। हमने यहाँ पे किडनी बनाई है, ओके, किडनी है, ये liver है, आपके ये lungs हो गए एंड ये आपके एड्रिनल ग्लैंड हो गया, ओके, सुप्रा रीनल ग्लैंड, ओके, जो इस किडनी के ऊपर से होता है ना, ओके, ये है वो। तो इसमें होता क्या है, सिंपल पहला क्या होता है, ओके, आपका ये आर्टरी बनाई है मैंने सिंपल सी याद रखने के लिए। तो इस आर्टरी से ब्लड लॉस हो गया काफ़ी, ठीक है, तो बॉडी को पता चल गया। तब क्या होता है कि आपकी किडनी में, ओके, आपकी किडनी में जो जक्स्टा ग्लोमेरुलस अपैरेटस होता है, ठीक है, तो वहाँ से रिलीज़ होता है। जैसे ही उसे पता चलता है कि भाई जो उसके नेफ्रॉन्स होते हैं, ओके, नेफ्रॉन्स में जैसे पता चलता है कि ओके ब्लड लॉस मतलब काफ़ी वॉल्यूम कम आ रहा है मेरे पास, तो क्या रिलीज़ करता है वहाँ से, renin, ओके, एंड ये क्या आपके आ, आपके आर्टरी में डाल देता है, किसको, renin को डाल देता है। अब इस renin क्या करता है, इसका काम क्या है कि जो liver है वो भी कुछ डालेगा, तो liver क्या डालता है अपनी तरफ से, एंजियो, ठीक है, एंजियोटेंसिनोजन, तो यहाँ पे लिख देता हूँ angiotensinogen, ठीक है। तो liver ने डाला एंजियोटेंसिनोजन एंड आपकी किडनी ने renin डाला। अब ये जो angiotensinogen है एक्चुअली ये अभी कुछ काम का है नहीं, ठीक है, ये कुछ काम का नहीं है, तो इसको कुछ काम के लिए बनाने के लिए क्या करता है, जो renin है डाला है इसने, इसको कन्वर्ट कर देता है किसको, renin angiotensinogen को कन्वर्ट कर देता है किसमें, ओके, जब ये दोनों मिलते हैं आपके आर्टरी में तो ये कन्वर्ट कर देता है किसमें, ये दोनों हम बोल सकते हैं लाइक ये दोनों मिलके क्या फॉर्म करते हैं, एंजियोटेंसिनो एंजियोटेंसिन वन, ठीक है, क्या ये बनाते हैं, एंजियोटेंसिन वन, ठीक है। अब इस एंजियोटेंसिन वन अभी भी ये you know काम का नहीं बना है, इसे और काम का बनाना है हमने। तो क्या होता है कि आपके जो lungs हैं, lungs क्या रिलीज़ करते हैं, ओके, तो lungs ने क्या रिलीज़ किया, angiotensin-converting enzyme, ठीक है, तो क्या रिलीज़ किया, एंजियोटेंसिन, ओके, converting enzyme, ठीक है, या इसको हम बोल सकते हैं ए सी ए एस, ठीक है। तो आपके, अ, lungs ने क्या रिलीज़ किया, ACE, that is angiotensin converting enzyme. और क्या हुआ, वो जब एंजियोटेंसिन वन से मिला तो उसने क्या बनाया फाइनली, जो हमें मेन प्रोडक्ट चाहिए, Angiotensin II, ओके। तो ये जो Angiotensin II है हमारे काम का मतलब का यही है सबसे इम्पॉर्टेंट। अब जो Angiotensin II है, अब ये बोलता है ठीक है अब सब काम मैं करता हूँ। तो इसने क्या क्या करना है, सबसे पहले इसने क्या करना है, स्टिमुलेट करना है आपके एड्रिनल ग्लैंड को, ठीक है। अब एड्रिनल ग्लैंड को जब स्टिमुलेट करता है, ठीक है, तो एड्रिनल ग्लैंड क्या रिलीज़ करता है, ओके, ये आपका एड्रिनल ग्लैंड अब क्या रिलीज़ करेगा, एल्डोस्टेरॉन, ठीक है, जो हमारे सिस्टम का नाम भी एक है। देखिए हमने renin देख लिया, हमने एंजियोटेंसिन देख लिया, एंड हमने अब एल्डोस्टेरॉन देखना है। तो वो कहाँ से आता है, आपका जो Angiotensin II है ये आपको स्टिमुलेट करता है आपके एड्रिनल ग्लैंड को, एंड वो रिलीज़ करता है आपका एल्डोस्टेरॉन, ठीक है, ओके, एल्डोस्टेरॉन रिलीज़ कर दिया इसने। अब इन दोनों ने काम करना है आपके ब्लड को मेंटेन या इंक्रीज़ करने, वॉल्यूम इंक्रीज़ करने के लिए। कैसे, अब क्या करेगा जो आपका, अब मैं यहाँ से वर्बली बोलता हूँ, आपको स्लाइड में दिखता रहेगा। जो Angiotensin II क्या क्या करता है, पहले तो क्या करता है, ये स्टिमुलेट करता है आपके सिंपैथेटिक एक्टिविटीज़ को। इसका मतलब क्या है, सिंपैथेटिक, जहाँ पे भी सिंपैथेटिक वर्ड आता है इसका मतलब होता है कि वो इंक्रीज़ करेगा। तो जो आपका, अ, जो आपकी सिंपैथेटिक एक्टिविटीज़ है, जैसे कि आपका हार्ट रेट और आपका blood pressure, ये इंक्रीज़ हो जाएगा, ठीक है। अब दोनों ऑफकोर्स इंक्रीज़ होंगे तो आपका वॉल्यूम भी इंक्रीज़ होगा। नेक्स्ट क्या करता है ये, आपने, अ, जो Angiotensin II है ये क्या करेगा, वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन कर देगा, ठीक है। आपके जो वाइड स्प्रेड वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन, मतलब आपकी जो आर्टरीज़ हैं वो ना कंस्ट्रिक्ट हो जाएंगी, ओके। अब आप देखिए जो पाइप रहता है, जो पानी का पाइप रहता है, आपको अगर उसको दूर फेंकना है पानी को तो आप क्या करते हैं, आगे से दबा देते हैं उसका थोड़ा मुंह ताकि वो दूर तक जाए। तो वैसे ही होता है इसमें भी, आपकी जो आर्टरीज़ हैं वो एकदम, अ, मतलब कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती है, सिकुड़ जाती हैं, जिससे क्या होता है कि ब्लड और तेज़ी से फैलता है। तो वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन कर दिया इसने, इसने भी blood pressure इंक्रीज़ कर दिया। थर्ड क्या होता है आपका, जो आपका ए डी एच है, आपका जो, आ, आपका जो ये क्या करता है, स्टिमुलेट करता है किसको, ए डी एच रिलीज़ करने के लिए किसको करता है, पोस्टीरियर पिट्यूटरी को, ठीक है। जो आपका पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड है उसको स्टिमुलेट करता है ताकि वो क्या रिलीज़ करे, ए डी एच, ठीक है, एंटी डायरेटिक हार्मोन आपको पता ही होगा। और एंटी डायरेटिक हार्मोन का आपको जैसे नाम से ही पता चलता है, ठीक है, क्या करता है ये, ये रीअब्जॉर्प्शन करता है एच टू ओ का, ठीक है, वाटर का, अ, रीअब्जॉर्प्शन करता है, अ, किडनी में। तो अगर अब, अब, अब वाटर भी आप फेंकेंगे नहीं बाहर, उसको भी रीअब्जॉर्ब कर रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाता है, क्या हो जाता है, ब्लड इंक्रीज हो जाता है, ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है। एंड साथ ही साथ जो हमने बोला एल्डोस्टेरॉन है, तो एल्डोस्टेरॉन का भी क्या करेगा, ये भी क्या करता है, ये, अ, आपके जो kidneys हैं इसमें क्या करता है कि जो आपका सोडियम है, ठीक है, उसका रीअब्जॉर्प्शन करता है। एंड जहाँ जहाँ पे सोडियम का रीअब्जॉर्प्शन होगा वहाँ वहाँ पे एच टू का भी रीअब्जॉर्प्शन हो जाएगा। तो ऑटोमेटिकली जब वही बात आ जाती है, जब जैसे ही हम लोग एच टू का रीअब्जॉर्ब करने लग गए, आपका ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज़ हो गया। तो इन्हीं सब रीज़न से आपका ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज़ करना है, क्योंकि मेन हमारा पर्पस क्या है, हमारे, हमें क्या करना है, हमें blood pressure इंक्रीज़ करना है, हमें ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज़ करना है ताकि वो बंदा मरे ना, ठीक है। तो यही पूरा renin angiotensin aldosterone system था। आई होप आपको अब समझ आ गया होगा, ठीक है। इसको कुछ नहीं है, बहुत ईजी कहानी टाइप की है। आ, बाकी तो अगर आपको पता है कि आ, जब ये दो हार्मोन्स आ जाते हैं तो उनको क्या क्या करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ। ओके, तो ये एक फ्लो चार्ट मैंने बना दिया है सिंपल अंडरस्टैंडिंग के लिए, वो सिर्फ आइडिया देने के लिए था आपको दिमाग में बैठाने के लिए। एंड ये यू नो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये भी सिर्फ वही चीज़ लिखी है कि आपका अगर वॉल्यूम डिक्रीज़ हो जाता है आ, तो क्या होता है, आपके जो किडनी है, जो उसका जे जी ए है वो रिलीज़ करता है renin. Renin क्या करता है, आपके angiotensinogen है जो liver से निकलता है उसको कन्वर्ट कर देता है एंजियोटेंसिन वन में। अब एंजियोटेंसिन वन को आ, उसमें और क्या करता है, जो आपके lungs हैं वो क्या रिलीज़ करता है, A C E, that is angiotensin converting enzyme, और ये कन्वर्ट करता है इसको एंजियोटेंसिन टू पे, जो हमारा मेन प्रोडक्ट है। एंजियोटेंसिन टू बहुत सारे काम करता है, ठीक है। एक तो आपका सिंपैथेटिक एक्टिविटी को बढ़ाता है, उसकी वजह से क्या हार्ट रेट बढ़ता है और आपका blood pressure बढ़ता है। साथ ही साथ वो क्या करता है कि आपके जो वैसो वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन करता है, ओके, जैसे आपका उन्होंने ना पाइप वाला, तो वो करता है, तो उससे क्या होता है वापस बीपी बढ़ जाता है। एंड stimulates क्या करता है, ये आपकी जो पिट्यूटरी ग्लैंड है, ठीक है, उसको स्टिमुलेट करता है ताकि वो रिलीज़ कर सके A D H, that is anti diuretic hormone. And ये क्या करता है, एच टू ओ का रीअब्जॉर्प्शन करता है एंड इसके वजह से ब्लड वॉल्यूम बढ़ता है। एंड साथ ही साथ लास्ट में आपको पता ही है कि adrenal cortex में स्टिमुलेट करता है ताकि वो रिलीज़ कर सके एल्डोस्टेरॉन। एल्डोस्टेरॉन रिलीज़ होता है तो वो क्या करता है, आपका सोडियम और वाटर का रीअब्जॉर्प्शन करता है। और इन दोनों के रीअब्जॉर्प्शन से क्या होता है कि वापस से ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज़ होता है एंड blood pressure भी इंक्रीज़ हो जाता है, जो हमारा मेन मोटो है। तो इसी की वजह से ये आपका हुआ RAAS. एंड आई होप आपको समझ आ गया होगा ईजिली। तो आपको अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, एंड हाँ प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर देना, क्योंकि आप लोग सिर्फ देखते हैं एंड सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं शायद। तो प्लीज़ नीचे रेड बटन है सब्सक्राइब का, उसको प्लीज़ क्लिक कर देना एंड बेल आइकन भी दबा देना। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।